हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है simplifying by justifying each step. ये हमारे पास एक क्वेश्चन गिवन है, हमने क्या करना है, रियल नंबर की प्रॉपर्टीज़ यूज़ करते हुए हमने इस क्वेश्चन को हर स्टेप को जस्टिफाई करना है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, अगर हम देखें इसको मैं यूँ तोड़ के लिख सकती हूँ, वन ओवर फोर को मैं अलग लिख लेती हूँ और इसको मैं इस तरह लिख लेती हूँ। इसकी क्या वजह है, क्योंकि हमारे पास ए ओवर बी जो है वो लिखा जा सकता है one over B multiply by A. अब हम क्या करते हैं, अब अगर मैं फोर को वन से मल्टीप्लाई कर दूं यानी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी इंट्रोड्यूस कर दूं, और इसी तरह मैं इसको कैसे तोड़ के लिख सकती हूँ, four multiply by four x. तो मैंने कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ की है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, तो उसको लिख लेते हैं साथ साथ। इसके बाद क्या है, अगर देखें हम इन दोनों टर्म्स में से क्या कॉमन आ रहा है, ब्रैकेट के अंदर हम क्या कॉमन निकाल सकते हैं, फोर को बाहर निकाल सकते हैं, बाकी टर्म्स हम वैसे लिख देते हैं। और ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, ये होती है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, तो यहाँ साथ लिख लेते हैं हम। अब देखिए अगर हमारे पास फोर का इन्वर्स देखें, मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स क्या है, वन ओवर फोर, तो फोर और फोर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, तो हम बाकी टर्म्स को लिख लेते हैं। तो हमने यहाँ कौन सी प्रॉपर्टी का यूज़ किया है, मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स, तो उसको लिख लेते हैं। इसके बाद अगर वन मल्टीप्लाई हो रहा है इस टर्म से तो आंसर क्या आ जाएगा, यही टर्म वापस आ जाएगी। ये क्या है हमारे पास, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, तो इसको हम लिख लेते हैं। ये किसके बराबर आ गई है, ये हमने जस्टिफाई कर लिया है इसको हर स्टेप को। इसके बाद है हमारे पास distributive law of complex numbers. Complex numbers में जो है वो हमारे पास ऑर्डर ऑक्सियम जो है वो होल्ड नहीं करता। अगर हमने डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लिखना है कम्प्लेक्स नंबर्स में तो हम क्या करते हैं, हम तीन कम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं, Z one, Z two and Z three. तो क्या होगा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या है, कैसे होगा कि अगर आप देखें लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा हुआ है जेड वन और ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है Z two plus Z three. जब इसको हम ओपन करते हैं तो क्या आंसर आता है, Z one Z two plus Z one Z three. और अगर हम कम्प्लेक्स नंबर को as order pair of real numbers ले लें तो वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि वो लिखा हुआ है ए बी, यानी ए यहाँ पर क्या है, ए बी यहाँ पे क्या है, कम्प्लेक्स नंबर को शो कर रहा है, जो हमारे पास क्या है, अगर हम ऑर्डर पेयर में ले रहे हैं तो ए कॉमा बी लिखेंगे, और अगर हम वैसे ले रहे हैं तो हमारे पास कम्प्लेक्स नंबर क्या होगा, ए आयोटा बी। और इसी तरह अगर हम सी कॉमा डी को कम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में लिखें तो क्या आ जाएगा, सी प्लस आयोटा डी। और जब हम इन दो ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करते हैं और एज अ ऑर्डर पेयर में रियल और इमेजिनरी पार्ट को अलग कर लेते हैं तो हमारे पास ये जो है ये वाला रिजल्ट आ जाता है जो आप देख सकते हैं। अगर हम इसको कर लें, मल्टीप्लाई कर लें, तो हम क्या करेंगे, ए को मल्टीप्लाई करेंगे सी प्लस आयोटा डी से। इसी तरह हम क्या करेंगे, आयोटा बी को मल्टीप्लाई करेंगे पूरी ब्रैकेट के साथ, उसको हम लिख लेते हैं सी प्लस आयोटा डी। और जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आ जाता है, A C plus A iota D plus iota B C plus iota square बन जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा बी डी। और हमें आयोटा स्क्वायर जो है वो हमारे पास किसके इक्वल होता है, माइनस वन के, तो हम ये यूज़ कर लेंगे यहाँ पर। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A C plus A I D को ऐसे ही लिख देंगे, आयोटा बी सी भी ऐसे ही रहेगा और आयोटा स्क्वायर जो आ जाएगा वो हमारे पास माइनस वन के आ जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको माइनस कर देते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस बी डी। तो हम रियल पार्ट जो है वो अलग कर लेते हैं, A C minus B D और आयोटा कॉमन ले लेते हैं और बाकी टर्म्स लिख लेते हैं, वो तो क्या आ जाएगा A D plus B C. और इसी को अगर हम ऑर्डर पेयर में लिखें तो हम उसको लिख सकते हैं minus B D comma A D plus B C. तो ये जो पहला पार्ट है वो हमारे पास क्या है, रियल पार्ट है, और सेकंड पार्ट जो आ जाएगा वो हमारे पास कम्प्लेक्स पार्ट आ जाएगा। इन्हीं प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करते हुए हम अब आगे एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।